नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता एक तरफ देश कोरोना जैसी महामारी से परेशान है तो वही दूसरी तरफ बर्ड फ्लू ने भी देश में दस्तक दे दी है जिससे जनता पर दोहरी मार पड़ रही है लेकिन दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी है कि ऐसे ऐसे बयान दे रही है जिससे उसकी खुद ही फजीहत हो रही है अभी कुछ दिन पहले सपा मुखिया अखिलेश यादव ने कोरोना की वैक्सीन को बीजेपी की वैक्सीन बता दिया था और कहा था कि हम तो वैक्सीन नहीं लगवाएंगे हमारी सरकार आएगी तब लगवाएंगे तो वहीं अब उन्हीं की पार्टी की प्रवक्ता आईपी सिंग ने बर्ड फ्लू पर पीएम मोदी का मजाक उडाते हुए कहा कि देश में अगर बर्ड फ्लू फैल रहा है तो इसकी वज़ह पीएम मोदी है क्यूकि उन्होंने मोर को दाना डाला था दरसल कोरोना वाइरस संक्रमेंट से जारी संखर्ष की बीच अब कई राज्यों में बर्ड फ्लू का संक्रमेंट फैल रहा है जिससे निपटने के लिए उपाय किये जा रही है इसकी वज़ह से जम्मू कश्मीर मधिप्रदेश समेट कई राज्यों में पोल्टरी कारोबार पर रोक लगा दी गई है क्यूकि देश के कई राज्यों में पोल्टरी कउओं प्रवासी पक्षियों की मृत्यू दर से हालात बिगड़ते जा रही है लेकिन दूसरी तरफ सपा की ओर से विवादित बयान आ रही है सपा के राष्ट्री प्रवक्ता आईपी सिंग ने पीएम मोधी के मोर को दाना खिलाते हुए तस्वीर शेयर करते हुए तंज कसा और लिखा इस व्यक्ति का क्या करें पक्षियों को दाना खिलाया तो बर्ड फ्लू की चपेट में आ गए बेचारे अपने इस तंज पर एक और ट्वीट करते हुए आईपी सिंग ने लिखा एक राजनितिक तंज पर इतने नाराज हो गए फकीर बर्ड फ्लू देश भर में एक गंभीर समस्या बन चुका है और प्रदेश सरकार ने इस संदर्ब में कोई भी तैयारी नहीं की सिर्फ योगी जी ने दिये सक्त कारवाई के आदेश जैसी बातों से समस्याओं का हल नहीं होगा पीम मोधी का मजाक उड़ाने के बाद सपा प्रवक्ता ने कोरोना से लड़ने के लिए योगी सरकार की बनाई गई टीम 11 का भी मजाक उड़ाते हुए ट्वीट किया योगी जी का पक्षियों को सफ्त निर्देश मरना है तो मध्यप्रदेश की सीमा तक ही मरे उत्रप्रदेश में मरने पर टीम 11 रासुकवा के तहत कारवाई करेगी बर्ड फ्लू से परेशान पक्षी योगी जी के इस आदेश से थर थर काप रही है ऐसे समय में जब बर्ड फ्लू देश पर कहर बनकर तूट रहा है तो सपा प्रवक्ता आईपी सिंग का इसके लिए पिये मोधी को जिम्मेदार ठहराना कितना जायज है ये तो आप ही तै करिए बहरहाल आपको बता दें पिये मोधी का पशु पक्षी और प्रकरती सिप्रेम किसी से छेपा नहीं है बीते साल अगस्त में ही पिये मोधी ने अपने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर एक वीडियो साजा किया था जिसमें वो अपने आवास के बगीचे में मोर को दाना चुगाते हुए देखी गए थे इसी वीडियो के बहाने सपा नेता आईपी सिंग ने पिये मोधी पर निशाना साधा है बेरहाल पहले खिलेश यादव ने कोरोना वैक्सीन को बीजेपी की वैक्सीन बता कर सियासत की और अब सपा के राष्ट्रिय प्रवक्ता कह रही है कि इस व्यक्ति का क्या करें पक्षियों को दाना खिलाए तो बर्ड फ्लू की चपेट में आगए बिचारे सपा की इस सियासत पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं